हालो स्टूडेंस वेलकम बेक टू माई चानल आएम स्निया दिवीदी और आज की वीडियो लेक्चर में हम करने वाले हैं एक्सेसाइज 5.2 का चानल नमबर 12 तो देखें स्टूडेंस इस क्वेशन को कैसे करना है वह मैं आपको एक्स्प्लेइन कर देती हूं तू एपी यहाव दे तू हैं सबसे पहले थाच क्या उप्रेंस यह मैं ने बूला एक एपी को मानने लिए लिएत तू इस तरीकिशाथ दो हैं मतलब दो अलग अलग सीक्वेंस हैं अगा यह एपीवान इस पोंद आप आप यह अलग सीक्वेंस आगर यह जानि उन अग על क्या होता है A A plus D second term यही होता है ना A plus 2D यह third term हो गया , A plus 3D डॉत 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 यहीं चलता है ना हमारे फिक सब्सक्राइब यह 1 K P है और 1 K P 2 है तो हमने इसका A, मतलब जिसका first term है उसको अलग लिया, क्यों? क्योंकि question में कहीं नहीं लिखा है कि दोनों का first term same है, कहीं लिखा है क्या नहीं लिखा है, इसलिए हमने क्या किया, दोनों का अलग अलग लेना पड़ेगा, भाई, किसी का first term 2 है, तो किसी का first term 5 हो सकता है, इसने कहीं भी नहीं यहां भी ने लेंगे I hope आपको समझ में आया है सबको तो a plus 2d d हमारा same लिया हैं क्यों कुपिके question में clearly mention है कि a p have the same common difference the difference between 100th term पहले हम यह कर लेते हैं पहले दो a p लेनी और दो a p का difference क्या ले लिया same ले लिया, dot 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 ऐसी चलता रहा है जारा है फंत टर्म तक अब देखे, आप उन्हाँ difference between hundredth term is hundred, जो दोनों के hundredth term है, दोनों के hundredth term first AP का hundredth term क्या होगा hundred term of AP 1, यह लिख सकते हैं हम ने जो मान लिया, कुछ भी लिखो है, आप अगर कुछ भी ले रहे हैं फॉर्स अपने मन में कर रहा है तो भी ले सकते हैं यहां पर हमारा एक क्या था फॉर्स तर्म दिस प्लस नाइंटी नाइन डी राइट अब क्यूंकि दोनों का डिफ्रेंस बोला है 100 टर्म का डिफ्रेंस हंड्रेड है तो हंड्रेड टर्म अफ एपी वन अब हंड्रेड टर्म अफ एपी टू अब एपी टू का हंड्रेड टर्म क्या होज़ेगा एफ प्लस नाइन डी अब दोनों का डिफ्रेंस कर देंगे जिसकी वैल्लू क्या होगे 100, difference मतलब minus कर देना है, तो इन दोनों को subtract कर दो, बहुत easily, a plus 99 d minus a plus 99 d पूरे को minus करने का है न, इसलिए मैंने bracket लगा दिया मैं चाहती तो direct भी कर सकती थी minus और इसको भी minus, बट मैं पहले समझाना चाहती है, is equals to 100, सावज आया है क्या किया मैंने, I hope clear है, तो a plus 99 d, plus minus is minus a, minus plus is minus 99 d अब इससे ये cancel क्योंकि, same है न plus है, minus है, minus हो जाएगा अब ये ऐसी रहेगा, a minus a is equals to 100, अब क्या बोले, what is the difference between their thousand term इनके thousand term में क्या difference होगा, हमने पहले तो ये निकाल लिया, ठीक, अब क्योंकि इसके बाद हम आगे कुछ solve करने लाएक बच नहीं रहे, तो हमने इसको यसी रख दिया, अब हम क्या करेंगे इनके thousandth term का difference मुझे है, तो thousandth term बिल्कूल as it is कर देंगे, जैसे हमें का है, ठीक है, बस यहां पर हम 100 न लिखेंगे, क्योंकि हमें इसकी value नहीं पता, तो सबसे पहले हम लिखेंगे thousandth, thousandth term of a.p.1, a.p.1 का जो thousandth term है, वो क्या हो जाएगा, ए प्लस 999, d. अब दोनों का difference बोला है, तो दोनों का difference कर देते हैं, अब इसकी value हमें नहीं पता है, हमें नहीं पता क्या value, तो हम बस इतना ही करेंगे इसको, a plus 999, d minus, a minus minus is plus 999, d. यह इससे cancel बचे के a minus a, यहां लिखेंगे, difference between their thousandth term is equals to, यह इसकी value है, तो क्या है इसकी value? यह माइनस a, अब a minus a की क्या value थी? 100, तो क्या है difference, thousandth term का difference भी क्या आगया? 100, right? I hope आपको समझ में आए, क्या है question, कैसे करना है, बहुत easy है, बस तो उड़ा सा हो लगाना था, कि दो a p दिया, तो इस तरीके से simple, इस तरीके से दो a p बना लो, right? और दो a p बनाने के बार दोनों का difference लिख लो, right? d, same रखना, और a, अलग-अलग लखना first term, क्योंकि हमें a कहीं नहीं दिया है question में की first term same है, differently है, इसलिए हमने एक को अलग-अलग लगा, फिर जो question में कहा है, इसलिए मैं हमेशा कहती हूँ, question पर focus करो, rather than answer, जिस दिन question पर focus करना start कर दिया, answer अपने हाँ पाने लगेंगे, क्या किया मैंने कुछ नहीं किया, जैसा question ने कहा, पहले मैंने first line समझी क्या कह, उसके according किया, फिर आके समझा, उसने क्या किया, वही करती गे, जो question कहता किया, मैं वह करती गे, अब मेरा answer आगे, I hope आपको समझ में आ रहा है, अगर समझ में आ रहा है, तो फटा फट से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और share करना मैं भूलिए, share करती रही अपने friends को, जैसे आपको समझ में आए, वैसन को भी समझ में आएंगा, okay, thank you बबे, comment section में comment करना बिलकुल मैं भूलिए, ताकि पता चले कि वीडियो कैसी बन रही है, क्या अट्रावेक्स है, क्या उसमें कमी है, उसको मैं फिर improvise करूंगी, right, तब तक के लिए, bye-bye, take care, stay safe, stay at your home, अभी भी कोरोना बहुत स्प्रेड हो रहा है, तो इसका खास तोर पे ध्यान रखिए, hand sanitize करते जहिए, sanitize से better तो मैं समझूंगी कि hand wash करते रहे, right, bye-bye, take care, thank you so much for watching my videos,